और चले राइपुर से की एक और बड़ी कबर के ओरू कर लेते हैं दरहसल बाद अब मौसम की करेंगे तो चतीजगर से मौनसून की जल्थी विदाई को गी प्रदेश में बारिश की गति वीदियों में कमी आएगी पंदरा अक्टूबर के बाद मौनसून की वापसी संभव है तो राइपोर से इस वक्त की बड़ी कबर चांप को बता दे कि 36 गड़ से मौनसून की विदाइक होगी कहा जा रहा है कि प्रदेश में बारिश की गती वीदियों में कमी आएगी लेकिन 15 अक्टूबर के बाद एक बार फिर मौनसून की बापसी संपहब है जादा जान करी लेंगे से होगी कुल बूश रड़ लगतार हमारे साथ बने हुए हैं कुल बूश रड़ च्छतीस गड़ के मौसम की अगर बात करें तो क्या फिलहाल मौसम का मिजास बना हुआ है और मौसम में बाद का क्या कुछ कहना है आने वाले समय में मौसम को लेकर जी अगर हम मौसम की बात करें तो इस बार का छ्छतीस गड़ का मौसम जो रहा है वो बड़ा ही फिर बदल करा है कभी धूप पड़ी है तो कभी अचानक से बारिस होई है और यही ठाल आने वाले समय में भी हमको देखने को यहां पर मिलेगा क्योंकि 15 अक्टूबर के बाद जिस तरह से मौसम भाग की जानकारी आई है उसके अनुसार अगर हम माने तो 15 अक्टूबर के बाद जो है वो मौसम में गिरावट यहां पर देखने को मिल सकती है लेकिन दुबारा जो है एक बार बारीस की जो लहर है वो दुबारा एक बार चतिस गड़ में उपर दुबारा दिखाई देगी उसके बार धिरे धिरे जो बरसात का दौर है वो खतम होते जाएगा और ठंड की जो सुरुवात है वो नॉबर सुरुवात के दौर पर ही हमको देखने को मिलेगी हाला कि जिस तरह से मौसम में लगतार बदला हो रहे है तक यह होता था कि अक्टूबर 15 तक जो होती तो ठंड आज चुकी होती थी ठंड के सुरुवात हो चुकी होती थी लेकिन अब तक बार धिस का दौर ही जारी है 15 अक्टूबर के बाद एक बार फिर जो है वो मौसम में पलट की जो जानतारी है वो सामने आतारी के एक बार और है जो हलकी बारिस की पोहार है वो यहाँ पर देखने को मिल सकती है उसके बाद बार फिर पिर से मौसम में बदलापकी संभाब ना बनती गोई निज़र आ रिक है मौसं बेवा का कहना है कि एक बार फ़र से मौनसून की वापसी हो सकती है बहुत शुक्री आपका बने रहीगा और भी आगे आपसे अपडेट्स लेंगे तो आपको बता दे कि छोतीस ग評 से मौनसून फिलहाल विदायी ले सकता है लेकिन मौसम बिवाग का ये कहना है अनुमान है कि 15 अक्टूबर के बाद एक बार फिर से मौनसून की वापसी छतीज कड़ में संभव है